हेलो गाइस, इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ यूरो 2020 का आज का मैच पोर्तुगाल वर्सेस जर्मनी के बीच में होने वाला है। मैच स्टार्ट होगा 9:30 पीएम पर, कंफर्म लाइनअप्स आ जाएगा 8:30 पीएम पर। तो कंफर्म लाइनअप्स और फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। तो सबसे पहले टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। जो वीडियो देख रहे हो उसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करो, आपको लिंक मिल जाएगा, उसी लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। ऑलरेडी 23,000 से ज़्यादा लोग ज्वाइन हो चुका है टेलीग्राम चैनल पे, आप भी ज्वाइन करो, फ्री में बेनिफिट्स उठाओ। तो फिर से एक बार आपको नोटिफाई कर देता हूँ, टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि after line of final team Telegram channel पे मिलेगा और जो भी फर्दर अपडेट्स न्यूज़ इन्फॉर्मेशन आएगा टेलीग्राम चैनल पे आएगा। तो डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो, यहाँ पर ही आपको सारे अपडेट्स इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और जो भी मैचेस मैं खेलता हूँ, मैक्सिमम मैचेस की टीम्स आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर देता हूँ, तो टेलीग्राम चैनल पे डेफिनेटली ज्वाइन कर लो। लिंक आपको सिंपली वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, उस डिस्क्रिप्शन पे लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। वही एक ही मात्र तरीका है टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करने का, तो टेलीग्राम चैनल पे सबसे पहले ज्वाइन कर लो। सो अब बात कर लेते हैं न्यूज़ की। सो न्यूज़ स्टार्ट करते हैं दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म और हेड टू हेड रिकॉर्ड से। पोर्तुगाल लास्ट फाइव मैचेस में थ्री मैच विन किया है, दो मैच ड्रॉ, मतलब एक भी मैच लास्ट फाइव मैचेस में हारे नहीं है, तो अनबीटन चल रही है पोर्तुगाल। जर्मनी की बात करूँ तो लास्ट फाइव मैचेस में दो मैच विन किया है, एक मैच ड्रॉ और दो मैच लॉस फेस किए। लास्ट मैच फ्रांस के अगेंस्ट वन नील से हारे थे। तो ये जर्मनी के लिए do or type of sorry do or die type of match है। तो जर्मनी अपना फुल मतलब एफर्ट देगा इस मैच में, गोल के लिए जाएगा और अगर गोल करेगा तब भी थर्ड स्पॉट्स में अगर जाते हैं तब भी क्वालिफाई होने का चांसेस बना रहेगा नेक्स्ट राउंड पे। तो गोल के लिए ऑब्वियसली जाएगा जर्मनी, हार जीत बात की बात है, जर्मनी गोल के लिए जाएगा। तो हाई स्कोरिंग मैच आपको दिख सकती है। तो ऑब्वियसली पोर्तुगाल भी अच्छे फॉर्म में चल रही है, तो पोर्तुगाल से आपको गोल तो देखने को ही मिलेगा, लेकिन जर्मनी भी इस मैच में डोमिनेट करने की कोशिश करेगा। अगर आप हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे तो जर्मनी का पल्ला भारी दिखेगा। लास्ट फाइव मैचेस में जर्मनी ने फोर टाइम जीते हैं और एक बार पोर्तुगाल जीते हैं, लेकिन जो पहले का पोर्तुगाल था और अभी का पोर्तुगाल है बहुत ज़्यादा फ़र्क आ चुका है। बहुत सारे अच्छे अच्छे प्लेयर्स इस बार खेल रहे हैं, जैसे ब्रूनो फर्नांडिस हो गया, क्रिस्टियानो रोनाल्डो तो पहले से खेलता था, लेकिन अभी दियोगो जोटा भी है, साथ में नेवेस ऐसे प्लेयर है जो गोल कर सकते हैं। बहुत सारे प्लेयर है जो सब्स्टिट्यूट में बैठे हैं, अभी उतना कुछ खास मौका नहीं मिले हैं। तो पोर्तुगाल इस सीजन बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होके आ रहे हैं, तो ऑब्वियसली एक हाई एनकाउंटर मैच आपको दिखना दिख सकते हैं और गोल के लिए दोनों ही टीम जाएगा। पोर्तुगाल थोड़ा डिफेंसिवली खेल सकते हैं पहला हाफ में, लेकिन गोल के लिए भी पोर्तुगाल डेफिनेटली जाने वाले हैं। तो मेरी अकॉर्डिंग एक हाई स्कोरिंग मैच आपको दिख सकते हैं। On the paper Germany slightly favourite है, लेकिन दोनों ही टीम अच्छा करते हुए आपको दिख जाएगा। मुझे लगता है बोथ साइड स्कोर इस मैच में होना चाहिए और मैं स्लाइटली प्रेफरेंस देना चाहूँगा पोर्तुगाल को रिसेंट फॉर्म के हिसाब से। अब इंजरी न्यूज़ डाउटफुल प्लेयर्स की बात कर लेते हैं।
So injury news doubtful players देखते देख लेते हैं। तो इस मैच में जो फिलिक्स मोस्टली आउट है, नहीं खेलने वाले हैं। वो नहीं भी खेल रहे हैं रिसेंटली, उनका थोड़ा इंजरी इशू है। यहाँ पे जर्मनी के तरफ से गॉटेच का और कॉल्स्टमैन इंजरी के लिए आउट है। क्वेश्चनेबल प्लेयर्स की बात करूँ तो मेंडेस है थाई इंजरी और होपमैन का नी इंजरी है। तो ये कुछ प्लेयर्स है जो इस मैच में मोस्ट प्रॉब्ली नहीं खेलते हुए आपको दिख जाएगा। पॉसिबल लाइनअप्स की बात कर लेते हैं तो पोर्तुगाल के तरफ से रुई पेट्री को आपको गोलकीपिंग करते हुए दिखेगा। डिफेंस में नेल्सन सेमेडो है, पेपे है, रुबेन दियास, राफेल गुरेरो। तो डिफेंस बहुत मजबूत है पुर्तगाल की। मिडफील्डर्स में आपको डैनिलो पेरीरा खेलते हुए दिख जाएगा, जो एक क्रेडिट सेवर बन सकते हैं और बहुत अच्छे परफॉर्मेंस दे रहा है। फुल टाइम इनको मिल रहे हैं, टैकलिंग इंटरसेप्शन से बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव परफॉर्मेंस दे रहे हैं। लास्ट मैच में भी अच्छा इनका परफॉर्मेंस रहा था। साथ में विलियम कर्बेलो है, ऊपर आपको Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Diogo Jota और ऊपर आपको क्रिस्टियानो रोनाल्डो मतलब सी आर सेवन वर्ल्ड के one of the best player है। सो वो आपको खेलते हुए दिख जाएगा। लास्ट मैच में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था क्रिस्टियानो रोनाल्डो का, एक फील्ड गोल किए थे, एक पेनाल्टी पे गोल किए थे, तो अच्छे टच में चल रही है। इस टीम की तरफ से पेनाल्टी लेगा ऑब्वियसली क्रिस्टियानो रोनाल्डो, इस टीम की तरफ से फ्री की कॉर्नर टेक करेगा ब्रूनो फर्नांडिस। सो इस टीम से टॉप पिक की बात करूँ तो Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Diogo Jota भी आउट ऑफ फॉर्म है लेकिन कभी भी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन ट्राम प्लेयर बन सकते हैं। अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो डियोगो जोटा के ऊपर ले सकते हो। डैनिलो पेरीरा क्रेडिट सेवर होगा और चारों ही डिफेंडर इंपॉर्टेंट है, उसका रीज़न है क्लीन शीट का स्लाइट चांस है, तो क्लीन शीट होगा तो चारों डिफेंडर्स को ट्वेंटी प्लस एक्स्ट्रा मिलेगा क्लीन शीट की। सो अगर आपको नहीं लगता बोथ साइड स्कोर होगा, आपको अगर लगता है तो दो डिफेंडर्स मैं सजेस्ट करूंगा जो आपकी टीम में होना चाहिए। एक तो राफेल गुरेरो और नेल्सन सेमेडो, दोनों ही अटैकिंग पे चांस क्रिएट करते हैं, तो एक इंपॉर्टेंट साबित हो सकते हैं। लास्ट मैच में आप देख सकते हो राफेल गुरेरो कितना बढ़िया परफॉर्मेंस दिया था, गोल किया था और ज़बरदस्त टैकलिंग इंटरसेप्शन भी किए थे। सो इस टीम से ये सारी इंपॉर्टेंट पिक है, इनमें से ज़्यादातर प्लेयर्स पिक करने की कोशिश करना। अब बात करूँ जर्मनी टीम की, सो जर्मनी के लिए आपको गोलकीपर में मैनुअल न्यूयर खेलते हुए दिखेगा। डिफेंस में मैथ्यू गिंटर है, मैट हैमल्स और एंटोनी रोडिजर खेलते हुए दिखेगा, साथ में गोसनेस भी है। तो ये चार डिफेंडर्स आपको डिफेंडिंग सेक्शन में दिख जाएगा। चारों ही डिफेंडर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस पुट अप किए हैं। लास्ट मैच में उतना खास परफॉर्मेंस नहीं था फ्रांस के अगेंस्ट, जो इस साल का one of the top team है। सो उस टीम के खिलाफ थोड़ा सा डिफेंस लड़खड़ाते हुए दिखे थे, लेकिन टीम अच्छे है, डिफेंस भी अच्छे है, तो इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस पुट अप करने की कोशिश करेगा। डिफेंस की बात करूँ तो मट हैमल्स और यहाँ पे रॉबिन गोसनेस, ये दो डिफेंडर्स को मैं लेने की कोशिश करूँगा, क्योंकि ये दो प्लेयर्स के पास एबिलिटी है गोल स्कोर करने का। दोनों ही प्लेयर अच्छे क्रॉसेस डालते हैं, खास करके मैट हमल्स बहुत ज़्यादा हाइट है इनका और अच्छा हेडर में गोल किए हैं तो पास्ट में, तो ये एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन होगा मैट हमल्स। सो इस टीम के तरफ से सॉरी, अब बात करूँ मिडफील्डर्स की तो टॉनी क्रूस, इल्की गुंडेगान, जोशुआ किमिक, ऊपर आपको Kai Havertz, Thomas Muller, Serge Gnabry खेलते हुए दिख जाएगा। टॉनी क्रूस इस टीम का फ्री किक कॉर्नर टेकर है। अगर टॉनी क्रूस नहीं खेलते तब यहाँ पे जो जोशुआ किमिक का इंपॉर्टेंस बढ़ जाते, क्योंकि वो तब फ्री किक कॉर्नर लेते हैं। लेकिन अभी जो टॉनी क्रूस खेल रहे हैं तो यही फ्री किक कॉर्नर लेते हुए दिखेगा और पेनाल्टी इस टीम की तरफ से थॉमस मुलर ही करते हैं। अगर आप मेन स्ट्राइकर देखोगे इस टीम का तो ऑब्वियसली थॉमस मुलर है, जिनको मिडफील्डर सेक्शन में दे रखे हैं तो कि इंपॉर्टेंट ऑप्शन इस मैच में हो सकते हैं। सो, इस टीम के तरफ से कुछ प्लेयर्स है जिनका सिलेक्शन बहुत कम है, लेकिन आपके लिए गेम चेंजर बन सकते हैं। सबसे पहले काई हवर्टेस और सार्गे गैनेवेरी बहुत अच्छे पोजीशन पे खेलते हैं। अगर हाई स्कोरिंग मैच होते हैं, जर्मनी डोमिनेट करते हैं, तो ये दो प्लेयर बहुत ज़्यादा गेम में आएगा। एक और प्लेयर है जोशुआ किमिक, जिनका सिलेक्शन बहुत कम है। तो ये तीन प्लेयर है जो grand league even small league में भी आप ट्राई कर सकते हो, एक इंपॉर्टेंट थ्रेटेन प्लेयर बन सकते हैं ये तीन प्लेयर। सो इस टीम से टॉप पिक की बात करूँ, Serge Gnabry, Thomas Muller, Toni Kroos, Ilkay Gundogan, Joshua Kimmich, यहाँ पे डिफेंस में मैट हैमल्स, रॉबिन गोसनेस और गोलकीपर मैनुअल न्यूयर भी अच्छा होगा। लेकिन मुझे लगता है ज़्यादा टेस्ट इस मैच में रूई पेट्री को होने वाले हैं। उसका रीज़न है जर्मनी गोल के लिए जाएगा तो ऑन टारगेट ज़्यादा फेस कर सकते हैं रूई पेट्री को, तो मैं रूई पेट्री को ज़्यादा प्रेफरेंस दूंगा इस मैच में कंपेयर टू मैनुअल न्यूयर। आप किसी को भी प्रेफरेंस दे सकती हो। मेरा जो prediction है इस मैच में पोर्तुगाल ऑन, जर्मनी ऑन, दोनों तरफ से एक एक गोल मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। उसे अगर आप किसी किसी भी टीम को प्रेफरेंस देना चाहते हो उस टीम की तरफ से आप सोचोगे दो गोल करेगा, ठीक है। तो मुझे लगता है ऑन ऑन ड्रॉ, लेकिन हाई स्कोरिंग हो सकती है, इससे ज़्यादा गोल भी आपको दिख सकते हैं। मेरा जो फैंटेसी टीम है, मैं गोलकीपर्स में रूई पेट्रिको को पिक किया हूँ, डिफेंस में Mats Hummels, Raphael Guerreiro, Semedo, midfielders में फाइव लिया हूँ, थोड़ा हाई स्कोरिंग में सोच रहा हूँ इस वजह से, Thomas Muller, Toni Kroos, Danilo Pereira, Ilkay Gundogan, Bruno Fernandes, ऊपर आपको क्रिस्टियानो रोनाल्डो और सार्गे गैनेबरी खेलते हुए दिख जाएगा। आप अगर आपके पास पॉइंट फाइव क्रेडिट एडजस्ट कर सकते हो तो डेनिलो पेरेरा के प्लेस पे आप रूबेन दियास ऐसे प्लेयर को ले सकते हो या गोसनेस को पिक कर सकते हो। सो कैप्टन मेरा Cristiano Ronaldo, vice captain Toni Kroos, दोनों ही प्लेयर ऐसे हैं जो गोल असिस्ट ना करे फिर भी आपको पॉइंट देगा। अगर आपको लगता है जर्मनी डोमिनेट करेगा, गोल करेगा, तो थॉमस मुलर भी बहुत अच्छा चॉइस होगा एज ए वाइस कैप्टन। तो ये चेंज आप कर सकते हो। वाइस कैप्टन थोड़ा मैं रिस्क लिया हूँ टॉनी क्रूस, लेकिन अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। सिलेक्शन भी बहुत हाई है इनका वाइस कैप्टन के रूप में। ब्रूनो फर्नांडिस भी बहुत अच्छा चॉइस है, लास्ट मैच उतना अच्छा परफॉर्मेंस पुट अप नहीं किया था, लेकिन प्लेयर वर्ल्ड क्लास है, मिडफील्डर्स में आपको मिल जाएगा, तो ये भी एक बहुत अच्छा चॉइस होगा as a vice captain. So ये मेरा टीम है, ये टीम फाइनल नहीं है, इस टीम में डेफिनेटली कुछ ना कुछ चेंजेस होगा। जो भी चेंजेस होगा आपको after line of Telegram channel पर अपडेट कर दूंगा। तो सबसे पहले टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो, इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो। After line of final team और जो भी फर्दर अपडेट्स आएगा टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। तो सबसे पहले टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लो, वहाँ पर ही आपको सारे अपडेट्स, न्यूज़, इन्फॉर्मेशन और जो भी मेरा फाइनल टीम होगा आपको टेलीग्राम चैनल पे अपडेट कर दूंगा। तो मैं आपको सिंपली तरीके से बताने की कोशिश किया हूँ, जो जो चीज़ें चाहिए एक टीम बनाने के लिए वो सब कुछ आपको प्रोवाइड किया हूँ। आई होप ये आपको पसंद आए। अगर पसंद आए तो फ्रेंड्स के शेयर कर लेना वीडियो को, और अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो एक लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। मैं इजी तरीके को तरीके से आपको बताने की कोशिश किया हूँ। सो आप खुद से भी टीम क्रिएट कर सकते हो। अगर आपको लगता है ये प्लेयर आज के मैच में चलने वाले, उसको आप डेफिनेटली लेना। और जो मेरा फाइनल टीम होगा आपको आफ्टर लाइन ऑफ Telegram चैनल पर अपडेट मिल जाएगा। जो वीडियो देख रहे हो उस वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिलेगा टेलीग्राम चैनल का, उस लिंक के थ्रू से टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लो। After line of final team और जो भी फर्दर अपडेट्स आएगा टेलीग्राम चैनल पर आपको प्रोवाइड कर दूंगा। थैंक यू, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए।